नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज जेट इन इंडिया मैं हूँ आपके साथ पूजा शुरुवात इस वक्त की एम खबर के साथ करेंगे नए मोचो वीकल कानून के खलाफ देश भर में विरोध प्रदर्शन जा रही है देश भर के ट्रक जाइवर इस कानून का विरोध कर रहे हैं विरोध प्रदर्शन की वज़े से लोगों को दिक्कतों का भी सामला करना पड़ रहा है इस कानून में हिट एंड रन को लेकर कड़े प्रावधान किये गए हैं इसका विरोध ट्रक ड्राइवर्स कर रहे हैं आपको बता दें, Motor Transport Association से केंद्रिय ग्रेह सचिव की बातचीत होगी, यह बड़ी जानकारी सामने आ रहे है, दिल्ली के North Block में आज शाम 7 बजे यह बातचीत होगी, ग्रेह सचिव और Transport Association के बीच यहां बातचीत होगी, बातचीत के बाद क्या कुछ यहां सहमती बनती है, इस पर भी नज़र रहेगी, लेकिन शाम 7 बजे दिल्ली के North Block में यह एहम मीटिंग होगी, मुलाकात होगी, चर्चा यहां पर की जाएगी, इस वक्त की यह बड़ी खबर आपको बता रहे है, Motor Transport Association से यह बातचीत होगी, नए कानून के विरोध की वज़े से यात्रियों को दि बढ़ती जा रही है, सड़कों पर प्रदर्शन भी हो रहा है, ट्रॉक ड्राइवर सर्ताल कर रहे है, जिसकी वज़े से आम लोगों के लिए दिक्कत बढ़ती जा रहे है, वही केंद्रे मंतरी वीके सिंग ने यह बताया कि यह कानून दरसल यात्रियों की ही मदद के क्या दिक्कत है पहले भाग जाता था ड्राइवर कुछ नहीं होता था अब एक कानून बना जिसे कि वो सजग रहे तो सजग रहने के अंदर किसी तरह का वो नहीं होना चाहिए कि यह हमको पसंद नहीं आ रहा है कल तो आप कहेंगे हम तो कि लोगों को मारते वे चले एक्सिडेंट की बात नहीं है हिट और रन की बात अगर यह समझ में नहीं हा रही है तो आप लोग समझाईए हो तो सरकार ने हिट और रन में जो नया कानून बनाया है किस मकसद की बज़े से बनाया है यह हम आपको ग्राफिक्स के जरी एक के करके समझाते है कि आखिर सरकार की मंशा क्या है क्या फाइदा इससे होगा देखिए हिट और रन रोकने के लिए ये एक बड़ी पहल के तौर पर देखा जा रहा है रोड अक्सिदेंट्स होने पर लोगों की जान बचे इसके लिए ये पहल की जा रही है सरक हादसों में लोगों की जान बचाने के लिए ये नया कानून लाया गया है पुराना कानून जो इसमें क्या का गया था देखे पलापर वाही से गाड़ी चलाने का केस यहां पर दर्ज होता था और गैर इरादतन हत्या का केस यहां दर्ज किया जाता था इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि धारा 338 जो थी वो कहती थी जिंदगी को खत्रे में डालने का केस इसके तहट दर्ज होता था अब हाजसे की जगे से भागने और अस्पिताल पहुंचाने वाले दोनों पर एक जैसा कानून तब लागू हुआ करता था पुराने और आरोपी को तुरंट जमानत मिलने का प्रावधान भी पुराने कानून के अंदर था जिसे बदल दिया गया आरोपी को दो साल की सजा का प्रावधान पुराने कानून के अंदर था और यही वज़े कि जब नया कानून लाया गया है तो इसका विरोध किया जा रहा है य लेकिन पुराने कानून को हटाने के पीछे सरकार की मंशा यही थी कि जो सड़क हाथ से होते हैं उसमें घायलों की जान बच सके, फिर इसका विरोध क्यों? कि अब जो अगर एक्सिडेंट के बाद अगर कोई हिटन दन में अगर रुखता है, अगर पिडित को अस्पताल पहुंचा आता है, तो उस पर जमानती वारंट होगा, हैसा नहीं एवेलेबल होगा जो भी ओफेंस होगा, और लोग तब अपनी जिम्मेदारी उठाने से बच अगर कोई गलती कर रहा है, अगर उनको अगर सरकार कानून में उनकी सजा का प्रावधान कर रहे हैं, तो आखिर गलत क्या है, तो इसी लिए सरकार की चिंता इस बात इस बात की है, कि आखिर इस नए कानून पर जूट बोलकर ट्रॉक्ट ड्राइवर्स को कौन भढ़का तो जाहिर है यह कानून सरकार ने बनाए हैं मृत्यकों की संख्या घटाने के लिए और उन लोगों में डर कम करने के लिए जो सड़क पर गायल को छोड़कर भाग जाते थे या पर एक्सिदेंट देखकर भी जुबान बंद कर थे कहीं पुलिस उन पर भी कोई सजा न कर दे तो मुझे लग और इसलिए यह साफ है कि तरकार की मर्शा की जो जान बुक्तला पावाई है अज शाम साथ बजरे दिल्ली के नौर्ट ब्लॉक में बातचीत भी होने वाली है मीटिंग भी होने वाली है क्या यहां से समझा जाए क्या इस मीटिंग से कोई हल निकलेगा देखिए क्योंकि इस इस ट्रकर की हरता से काफी पैनिक हो रहा है लोग सामान जगरे पे नहीं पहुंच रहा है अगर सथी जगर नहीं पहुंचे नहीं कोई पहुंचेगा तो उसकी किलत होगी लेकिन सरकार की चिंता यही है कि नए कानूनों पर जूट भोलकर ट्रक डाइवर्स को भढ़का कौन रहा है इसलिए उनको समझाने बुझाने की यह कोशिश है सरकार की ची आईए मिल बैटकर बात करते हैं और उसको सुल जाते हैं बिल्कुल अमिता बहुत शुक्री आपका यह जानकारी हमारी दर्शकों तक पहुंचाने के लिए तो दरसल पुराने कानून के तहट कुछ बदलाव किये गये हैं नया कानून लाया गया है और कोशिश यही है कि जो रोड आक्सिडेंट्स होते हैं उसमें घाय लोग को बचाया जा सके हाला कि इसका विरोध हो रहा है और विरोध की वज़े से यात्सियों की मुश्किले बढ़ रही है अब इसे लेकर आज शाम साथ बजे एक मीटिंग भी होने वाली है क्या वहां से हल निकलता है इस पर भी नज़र रहे हैसी बानी बोलिये मन का आपा कोई और निकोशी तल कने आप पहुशी तल हो एक कभीरा आप पहुशी तल हो बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ी खजू बड़ा हुआ तो क्या हुआ जैसे पेड़ी खजू पंति को जाया नहीं पंति को जाया नहीं पल लागे अतिदूर कभीरा पल लागे अतिदूर खड़क बीरा चौक पर मांगे सब की ठैर खड़क बीरा चौक पर मांगे सब की ठैर